हेलो दोस्तों, this is Sohail Hussain और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ मैं अपना पोर्टफोलियो कि मेरे बैग में या मेरे ख़जाने में कौन कौन से कॉइन्स मैंने छुपा के रख रखे हैं। एक एक कॉइन है मेरे पास लिस्ट में मैंने लगा रखा है। क्विकली आप लोगों को बताता रहूँगा कि मेरी क्या उम्मीद है और मैंने किस वजह से लिया था वो भी बता दूंगा। और पूरी वीडियो बस एंड तक देखना, आपको सब पता लग जाएगा। वैसे मैं यूजुअली क्या करता था, मेरी ये डायरी रहती है मेरे पास, इसी में सब कुछ लिखता रहता हूँ मैं और मेरे पोर्टफोलियो भी इसमें लिखता रहता था, अपडेट करता रहता था। बट आज ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं आप लोगों के सामने ये पोर्टफोलियो अपना रखने जा रहा हूँ कि मेरे लिस्ट में कौन कौन से कॉइन्स हैं, कौन कौन से कॉइन्स मैंने होल्ड कर रखे हैं पर्सनली। तो वीडियो एंड तक देखना, काफ़ी मज़ेदार ये वीडियो होने वाली है। और चैनल को अगर अच्छा लगता है आपको मेरा कंटेंट तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, Telegram पे मुझे फॉलो कर लेना। तो सबसे पहला <clears throat> जो कॉइन है, मैं अपनी कई वीडियो में बता चुका हूँ, मेरे पास इथेरियम है। बहुत टाइम से मैंने होल्ड कर रखा है। अभी जब ये चार साढ़े चार हज़ार बयालीस सौ डॉलर के आसपास था तब मैंने इसमें से करीब थर्टी फोर्टी परसेंट अपना पोर्टफोलियो निकाल के यूएसडीटी में कर लिया था। अब जैसी ही डिप मिलेगी मुझे दोबारा तो मैं बाय करूँगा। <clears throat> मैंने जब आपको <clears throat> सॉरी मैंने जब आपको कॉल दी थी वहाँ से ये थर्टी सेवन हंड्रेड के आसपास आ गया था, मैंने फिर से वहाँ पे बाय करा था। और अभी मेरा प्लान है कि इसको करीब दोबारा फोर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास जाएगा तो मैं दोबारा सेल करूँगा और फिर जिप में मिलेगा तो बाय करूँगा, वरना मैं मंथली इसमें कुछ ना कुछ अमाउंट डालता रहूँगा। ये है मेरे प्लान इथेरियम के साथ। मुझे ऐसा लगता है पाँच हज़ार डॉलर के आसपास शायद हमको ये जाता हुआ दिखेगा जल्दी। तो ये है पहला कॉइन। दूसरा कॉइन है मेरी लिस्ट में एवलांच। एवलांच एवक्स के बारे में कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। वंडरलैंड पे जो स्टेकिंग करी थी उस वीडियो में भी मैंने बताया था एवलांच ये। और एवलांच पे भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट को रिलेटेड बहुत सारे काम चल रहे हैं। लॉन्ग टर्म होल्डिंग के हिसाब से मैंने एवलांच को लिया है। इसमें भी डिप आएगा दोबारा तब मैं बाय करूँगा। मेरी एवरेज बाइंग बहुत ही कम पे है, अभी एक सौ ग्यारह डॉलर है और मैं टू एक्स से भी टू पॉइंट फाइव एक्स के प्रॉफिट पे बैठा हुआ हूँ। तो आप लगा सकते हो मैंने कहाँ पर ही ख़रीदा होगा। मैं दोबारा इसको वेट कर रहा हूँ, दोबारा थोड़ा बहुत नीचे आएगा तो बाय करूँगा और थोड़ा बहुत अगर और ऊपर गया यानी वन थर्टी फोर्टी के आसपास दोबारा दिखा तो मैं फिर से थोड़ा सा सेल करूँगा और दोबारा वेट करूँगा। तो ये कॉइन्स ऐसे हैं इनमें आप बार बार प्रॉफिट ले सकते हैं। दो तीन दो कॉइन हो गए। तीसरा कॉइन है पोलका डॉट। पोलका डॉट में मैंने चालीस डॉलर पे एंट्री ली थी, अभी तीस डॉलर पे चल रहा है तो मैं थोड़ा लॉस में चल रहा हूँ। मैं वेट कर रहा हूँ, या तो ये यहाँ से और नीचे जाए तो मैं दोबारा इसमें एंट्री लूँगा, यानी बीस से बाईस तेईस डॉलर के आसपास अगर जाता है तो मैं फिर से दोबारा से एंट्री लूँगा। नहीं जाता तो मैं इसको थोड़े दिन तक होल्ड करूँगा और अगर मुझे ऐसा मार्केट में कुछ बुलिश न्यूज़ आती है बहुत ज़्यादा तो मैं उस टाइम पे भी इसको खरीद सकता हूँ ताकि मुझे और ज़्यादा जल्दी प्रॉफिट हो जाए, मुझे चालीस डॉलर तक जाने का वेट ना करना पड़े, उससे पहले ही मैं प्रॉफिट में आ जाऊँ। तो ये था तीसरा कॉइन मेरा। चौथा कॉइन है मेरी लिस्ट में मेटावर्स कॉइन है, डिसेंट्रलैंड माना। इसमें मैंने आप लोगों को बता रखा है पहले ही, कई बार मैंने अपनी वीडियो में बताया। मेरी लिस्ट में ये कॉइन है और बहुत लंबे टाइम तक मैं इसका प्लान, बहुत लंबे टाइम मतलब दो हज़ार बाईस तक तो है एटलीस्ट।
मेरी जो एवरेज बाइंग है इसमें वो करीब 2.5 डॉलर के आसपास मैंने ख़रीदा था, ढाई डॉलर के आसपास, दोबारा सेल करा था चार डॉलर के आसपास। और अभी मैंने जो मेरी बाइंग बिल्कुल इसी मतलब एवरेज बाइंग अगर देखोगे तो इसी प्राइस पॉइंट पे है, 3.2, 3.3 के आसपास ही है। अभी मेरा प्लान क्या है इसके साथ कि मैं इसको अभी थोड़े टाइम और होल्ड करने वाला हूँ। मुझे लगता है चार पाँच डॉलर जैसे ही जाएगा दोबारा मैं इसको सेल करूँगा और फिर से मतलब ये कॉइन्स ऐसे हैं इनमें मैं पोर्टफोलियो हमेशा कुछ ना कुछ रखूँगा, ऐसा नहीं है कि मैं सारा ही सेल कर दूँगा। तो उसके बाद अगर दोबारा डिप मिलेगी मुझे तो मैं फिर से इसको बाय करूँगा। और मेरे अच्छा खासा पोर्टफोलियो है इसमें, मेरी टोटल पोर्टफोलियो का चार से पाँच परसेंट होगा शायद इसमें। एक्रोपोलिस, इसको बारे में शायद मैंने बताया हो या ना बताया हो, आज बता देता हूँ, ये भी मेरी लिस्ट में है, तो आप एक्रो को भी अपने लिस्ट में मतलब कंसिडर करके रख सकते हैं थोड़ा बहुत। अभी इसने बहुत अच्छे मूव्स हमको दिखाए नहीं, बट मुझे उम्मीद है कि आने वाले टाइम पे एक अच्छा परफॉर्मेंस हमको एक्रो के द्वारा देखने को मिलेगी। तो ये था कॉइन नंबर फाइव, फाइव था, जी हाँ फाइव ही था। अगला कॉइन है पॉलीगन। देखो इसमें पॉलीगन की मेरी बहुत कम, मेरे करीब 80 टू 90 सेंट के आसपास एंट्री है। कुछ कुछ सेल मैंने इसमें से करा था बीच में, बट अभी मैंने होल्ड कर रखा है, तो मैं इस पर दो मतलब टू एक्स से भी ज़्यादा प्रॉफिट में बैठा हुआ हूँ। और मुझे उम्मीद है कि आने वाले टाइम पे शायद हमें चार डॉलर के आसपास, चार साढ़े चार डॉलर तक भी जाता हुआ दिखेगा। तो मैं इसमें से अपना मैक्सिमम पोर्टफोलियो निकालूंगा। अभी के लिए मैंने इसको होल्ड कर रखा है। आप लोग अभी मतलब अगर कोई एंट्री लेने की सोच रहा है तो कम से कम दो से तीन पार्ट में लीजिए। मतलब आपकी लास्ट एंट्री करीब एक डॉलर से थोड़ी मेरे जहाँ पर मेरी एंट्री है वहाँ तक होनी चाहिए लास्ट। तो आपको अपने अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हैं कि कितना पोर्टफोलियो आपको रखना है। ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। मैं बाय सेल करता रहता हूँ, एक मतलब एक बहुत लंबे टाइम तक होल्ड करके नहीं रखता। ये गलती से मैंने अपनी मतलब अपनी गलतियों से यही चीज़ मैंने सीखी है। तो बहुत ज़्यादा प्यार करके नहीं रखना किसी भी कॉइन से, प्रॉफिट मिले तो ज़रूर रखना। ट्रॉन मैंने होल्ड कर रखा है, कुछ कुछ एयर ड्रॉप्स चल रहे हैं इनके, एक A P N F T करके है, वो कॉइन मुझे मिलता रहता है, तो मैंने थोड़े बहुत बस होल्ड करके रख रखे हैं और किसी और वजह से नहीं कर रखा। अगर उस लिए आप लोगों को होल्ड करना है तो आप कर सकते हैं कि होल्ड करके आप लोगों को थोड़ा बहुत एयर ड्रॉप मिलता रहेगा और वो इकट्ठा होता रहेगा, 2023 तक मिलेगा। तो बहुत लंबा एयर ड्रॉप है, हर महीने मुझे कुछ ना कुछ क्वांटिटी मिलती रहती है, उस वजह से मैंने इसको होल्ड कर रखा है और मेरी कोई उम्मीद नहीं है ट्रॉन के साथ। Binance कॉइन, यार ये कॉइन तो होना ही चाहिए आपकी लिस्ट में। ये कॉइन सबसे पहली बात तो मैं बी एस सी टोकन्स को काफ़ी ज़्यादा ट्रेड करता हूँ, तो उसमें मुझे गैस फीस वगैरह के लिए भी चाहिए होता है। दूसरी बात, मैंने Binance बी एन बी बहुत टाइम से होल्ड कर रखा है। मेरी मतलब एवरेज बाइंग भी सौ दो सौ डॉलर के पास थी। उसके बाद मैंने जब छः सौ पाँच साढ़े पाँच सौ छः सौ डॉलर के आसपास पहुँचा था, उस टाइम पे भी सेल करा था। मतलब एग्जैक्टली टॉप पे तो नहीं करा था, काफ़ी नीचे ही करा था उससे। तो वहाँ पर मैंने सेल करने के बाद अभी भी मेरा थोड़ा बहुत पोर्टफोलियो है इसमें। और अभी मैंने लास्ट जो मेरी बाइंग थी वो साढ़े तीन सौ डॉलर की थी, अभी पाँच सौ उनतीस के आसपास चल रहा है। मैंने अभी कुछ सेल नहीं करा, दोबारा शायद ये अच्छे मूव्स और दिखाएगा कुछ ज़्यादा बुल रन के टाइम पे, तब मैं उसमें से थोड़ा बहुत और पोर्टफोलियो निकालूंगा, वरना ये और भी बहुत सारी चीज़ों में काम आता है, तो उस वजह से मैंने होल्ड करके रखा हुआ है।
आ, मेरा ज़्यादा पोर्टफोलियो नहीं है बीएनबी में, मुश्किल से एक या दो पर एक परसेंट के आसपास ही होगा टोटल पोर्टफोलियो का। जूल स्वैप भाई मैं तो इससे यार कॉइन से मतलब इसने मुझे थका दिया, ये तो इतना तो ज़्यादा मूव कोई मतलब स्टेबल कॉइन यूएसडीटी भी इतना ऊपर नीचे हो जाता है, ये बिल्कुल वहीं के वहीं जमा रहता है, ऊपर चला भी जाता है तो दोबारा वहीं आ जाता है। ये मैंने बेसिकली होल्ड कर रखा था कि इसकी Binance पे लिस्टिंग की न्यूज़ आने वाली थी, तो यहाँ से हमको हो सकता है टेन एक्स ट्वेंटी एक्स भी गेन देखने को मिल जाए। तो मेरी एवरेज बाइंग मैंने करी थी इसमें, हर जब इस, जैसे ही डिप आता था मैंने बाय करा है, तो मेरी मतलब मैं वहीं पे चल रहा हूँ, कुछ प्रॉफिट लॉस में नहीं हूँ, बस मैंने होल्ड कर रखा है अपनी पोर्टफोलियो में, शायद लिस्ट हो जाए Binance पे, बेसिकली यही रीज़न था, इस वजह से मैंने इसको होल्ड कर रखा था। अगर हो, लिस्ट हो जाता है, थोड़ा बहुत गेन देखने को मिल जाता है तो मैं इसको सेल कर दूंगा, और कुछ खास बात नहीं है। एक एक्सचेंज का कॉइन है, सबसे बड़ी बात यह है, बट ये पता नहीं कुछ कर ही नहीं रहे, ना तो लिस्टिंग ही करवा पा रहे हैं ना कुछ और अच्छा कर रहे हैं, तो बस ठीक है, होल्ड कर रखा है। अभी बहुत नीचे मतलब ये ही डिप है इसकी, कोई बाय करना चाहता है तो कर सकता है, सिर्फ इसी वजह से कि लिस्टिंग होगी तो आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, और कोई खास बात नहीं है। मीम कॉइन्स में फ्लॉकी इनू है मेरे पास और शिबा इनू भी है मेरे पास। अभी शिबा इनू मेरी थर्टी सेवन, ये जो थर्टी थ्री दिख रहे हैं तो मेरे पास थ्री सेवन थ्री फाइव ऐसे कुछ की एंट्री, थोड़ा बहुत लॉस में चल, मतलब सेल करने के बाद जो लास्ट मैंने सेल करा है, तो अभी थोड़ा बहुत नीचे ही चल रहा है वहाँ से। और मेरी उम्मीद है कि ये दोबारा हमको मतलब कोई ना कोई जैसी ही बुलिश न्यूज़ आती है शिबा इनू को लेके, दोबारा हमको ऊपर जाते हुए दिखेगा, तो इसको मैंने होल्ड कर रखा है। प्रॉफिट दिखेगा जैसे two to three X profit दिखा, फोर एक्स दिखा या थोड़ा लंबा और दिखा तो मैं इसको सेल कर दूंगा। अ, बाकी और कोई ख़ास उम्मीद नहीं है इनसे भी, मतलब, अ, एक ये है कि ये कॉइन्स ऐसे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी दे सकते हैं, और ये जब घुसते हैं नीचे जाते हैं तो गिरते ही चले जाते हैं, तो लॉस भी काफ़ी देते हैं। तो मैंने उसी हिसाब से इसमें पोर्टफोलियो अपना रख रखा है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाया। हाँ ठीक है, थोड़ा बहुत रिटर्न मिल जाएगा अगर कुछ दो चार छः महीने के अंदर अंदर, तो हम इसको सेल कर देंगे। अपडेटेड वीडियो भी आएंगे, इसी के लिए मैं अब फर्स्ट वीडियो मैंने सोचा था दो हज़ार बाईस में ही अब बनाऊंगा और अपडेटेड वीडियोस भी लाता रहूँगा कि मैंने ये कॉइन सेल कर दिया, ये मेरी लिस्ट से हट गया, तो आप अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। ये कॉइन इतना मतलब बहुत ही मेरी मुझे फॉर्मेशन एफ आई मैंने बताया हुआ है, मुझे आईडीओ में मिला था, तो मैंने जितना मुझसे मुझे कमाना था इससे वो मैंने कमा के साइड कर लिया ऑलरेडी। इसमें थोड़ा बहुत पोर्टफोलियो मैंने छोड़ रखा था कि शायद आने वाले टाइम पे काफ़ी अच्छी अच्छी न्यूज़ आ रही थी इनकी, बट अब पता नहीं ये जो है नीचे डाउन ही चला रहा है, डेवलपमेंट टीम बहुत अच्छे से काम नहीं कर रही है इनकी और ना कुछ नया आ रहा है, बस वहीं के वहीं रुक गए हैं। उस टाइम पे हाँ रोड मैप अच्छा चल रहा था, स्टेकिंग भी लेकर आए अपनी और कुछ कुछ ब्रिज वगैरह भी काम, ब्रिज पे भी काम करा इन्होंने। उसके बाद जो है तब से कुछ खास अपडेट देखने को नहीं मिल रही और वही वजह है ये सोलह सत्रह सेंट के आसपास चलता था कॉइन, अब देखो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर के आसपास आ चुका है। तो बस इससे मुझे कोई उम्मीद भी नहीं है, मैं रेकमेंड भी नहीं करूँगा, मुझे लगता है कि अभी ये कुछ खास करने वाले भी नहीं है। तो, अ, मुझे अगर थोड़ा बहुत प्रॉफिट और ज़्यादा मिलेगा, मैं ऑलरेडी निकाल चुका हूँ सारा प्रॉफिट आईडीओ के टाइम पे, मैंने ऑलमोस्ट सब सब सारा ही सेल कर दिया था, थोड़ा बहुत रोक लिया था, वही पड़ा हुआ है, अगर हो जाएगा तो ठीक है, वरना मुझे इससे कोई खास उम्मीद है नहीं।
हीरो फाई एग ये भी आईडीओ के टाइम पे मैंने ख़रीदा था, थोड़ा बहुत ये भी मेरे पास बचा हुआ है और इससे भी मुझे कुछ खास उम्मीद नहीं है, कुछ अच्छा काम मतलब थोड़ा बहुत मतलब ये उससे तो बेटर ही है। तो अभी बहुत अभी डिप में ही अवेलेबल है, यही आसपास इसकी के आसपास घूमता रहता है। तो इसमें भी अगर कोई मतलब ये बहुत थोड़े रिस्की कॉइन्स की तरफ मैं कहूँगा, ये मैंने लिए थे उस टाइम पे हाइप बनी हुई थी, तो कुछ जो मुझे प्रॉफिट निकालना था वो मैंने निकाल दिया। अब जो बचा हुआ है वो खाली मतलब इसीलिए छोड़ रखा है कि शायद आने वाले टाइम पे कुछ अच्छा प्रॉफिट दिखा दे तो मैं इसको सेल कर दूंगा। इसको मैं ज़्यादा खास देखता भी नहीं हूँ। अब जिस पे मतलब ये सारे कॉइन्स ऐसे नहीं है, स्टार एटलस ये कॉइन है जिस पे मैं बहुत अच्छे से नज़र बना के बैठा हूँ। मैंने इसमें दो से भी ज़्यादा एंट्री ले चुका हूँ, तीन बार एंट्री ले चुका हूँ और एंट्री ही ले रहा हूँ सिर्फ, अभी तक मैंने इसमें से एग्जिट नहीं करा। मुझे ऐसा लगता है 2022 के टॉप परफॉर्मर में से ये कॉइन और एक और कॉइन जो इसके बाद मैं बताऊंगा, ये दोनों कॉइन शायद टॉप परफॉर्मर रहने वाले हैं 2022 के अंदर। मुझे दोबारा से इसमें एंट्री मिलेगी तो मैं ज़रूर खरीदूंगा। मेरे 0.08 पे थी लास्ट एंट्री, उसके बाद मैंने 0.14-15 पे शायद ख़रीदा होगा। उसके नीचे और जाता है तो मैं और ख़रीदूंगा। और मेरा जो टारगेट है शायद ये कम से कम इससे यहाँ से टेन एक्स तक रिटर्न एक्सपेक्ट कर मैं कर सकता हूँ आने वाले टाइम में। अगर इतना रिटर्न दिया इसने तो मैं सेल करूँगा, मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इतने पर ही सेल करूँगा, मार्केट कंडीशन को देख के मैं थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक भी कर सकता हूँ। प्रॉफिट बुकिंग बहुत ज़रूरी है ताकि आप इस प्रोजेक्ट से निकल के, और मैंने इस प्रोजेक्ट में जो पैसा लगाया था वो पिछले जो मैंने प्रोजेक्ट बताए उनमें से निकाल कर ही लगाया था प्रॉफिट में से। तो ऐसे सर्कल घुमाता रहता हूँ मैं, प्रॉफिट मिला थोड़ा बहुत रखा, बाकी इन्वेस्ट कर दिया, तो यही चलता रहता है। मैं बहुत ज़्यादा जो मेरे क्रिप्टो को पोर्टफोलियो उसमें पर्सनल चीज़ों में एक्सपेंसेस में उसको खर्च नहीं करता, वो मेरी अर्निंग कहीं और से होती है, कहीं और बताऊंगा मैं आपको शायद आने वाले टाइम पे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उन चीज़ों से भी अर्निंग होती है। तो मेरा क्रिप्टो का पोर्टफोलियो जो है वो बस ग्रो हो रहा है, उसमें से निकालता मैं बहुत कम हूँ, कभी मुझे ज़रूरत पड़ जाती है तभी निकालता हूँ। ब्लॉकटोपिया जो मैं बता रहा था यही है वो अगला कॉइन, इस पर भी लेके मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ, बट अभी बहुत ज़्यादा मतलब डिप में अवेलेबल है और नीचे जाता जा रहा है। मेरी जो लास्ट एंट्री थी वो 0.08 के आसपास मैंने लिया था एंट्री। अब दोबारा मुझे ऐसा लगता है कि शायद थोड़ा बहुत डिप और आने वाला है या आ सकता है, और डिप में जाएगा तो मैं फिर से इसको बाय करूँगा। इस पर भी मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ क्योंकि ये जो काम कर रही है कंपनी वो बहुत ज़बरदस्त है, तो मैं उसका फ़ैन हूँ और मैं कई वीडियो में अपने शेयर भी कर चुका हूँ इसके बारे में। तो दोबारा एंट्री लूँगा, अदरवाइज़ मैंने इसको कम से कम अभी दो चार छः महीने के लिए तो कहीं नहीं गया, मैंने तब तक के लिए इसको होल्ड कर रखा है। ए एल यू मैंने बताया था, ए एल यू से <clears throat> मतलब ए एल यू ये अल्टूरा जो इनका कॉइन है, इससे बहुत सारी चीज़ें मतलब एन एफ टी से रिलेटेड और एयर ड्रॉप से रिलेटेड और कुछ ना कुछ इवेंट ये लाते रहते हैं, तो उसके लिए मैंने इसको होल्ड कर रखा है। <clears throat> और मेरी जो इसमें एंट्री है वो सत्रह अठारह सेंट के आसपास है, तो मैं वहीं पे चल रहा हूँ। दोबारा थोड़ा बहुत अगर नीचे आएगा दस सेंट के आसपास या कहीं थोड़ा बहुत और हो सकता है और ज़्यादा नीचे जाए तो मैं इसको दोबारा बाय करूँगा। और इसका भी मेरा मतलब जो है थोड़ा लॉन्ग टर्म जैसे ब्लॉकटोपिया और स्टार एटलस की तरह इसका भी थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, आने वाले टाइम पर अच्छा परफॉर्म करा। इतनी ज़्यादा मार्केट कैप नहीं है तो हमें, मैं, मुझे ऐसा लगता है कि आप देख सकते हैं 95 मिलियन की मार्केट कैप है, तो यहाँ से two x, three x, five x, ten x तक भी हो सकता है ये, तो कुछ बड़ी बात नहीं है। इस वजह से मैंने इसको होल्ड कर रखा है। बाकी मार्केट कंडीशन पे डिपेंड करता है कि किस तरीके से रहने वाली है, बट हाँ ये मेरे पोर्टफोलियो में है। इम्यूटेबल एक्स, ये मेरी नेक्स्ट बेट होगी, मतलब इस सीज़न की। इम्यूटेबल एक्स के बारे में डेडिकेटेड वीडियो में बता चुका हूँ। मैंने जो लास्ट तीन चार कॉइन की वीडियो सिलेक्ट करी थी, मतलब जो उसमें कॉइन सिलेक्ट करी थी उसमें से पहले नंबर पे रखा था, सब बता चुका हूँ, आप वीडियो जाके देख सकते हैं। तो ये मेरी इस सीज़न की जो है टॉप बैट्स में से एक रहने वाला है। इसको मैं एक्यूमुलेट कर चुका हूँ, पाँच डॉलर के आसपास चल रहा था, अभी थोड़ा बहुत मतलब वहीं पे चल रहा है। दोबारा अगर इसमें डिप आता है फिर से मैं बता रहा हूँ, मैं जो कॉइन, जो कॉइन भी लेता हूँ मैं यही सोच के लेता हूँ कि ये मेरे लेते के साथ ही बढ़ेगा नहीं, उल्टा हो सकता है गिर भी जाए। तो वो गिरेगा तो मुझे उसको दोबारा बाय करना है, मुझे डीसीए करना है, मुझे एवरेजिंग करनी ही पड़ेगी अगर मुझे उसमें प्रॉफिट लेना। अगर मैंने अभी बाय करके छोड़ दिया और ये ढाई डॉलर पे आ गया और मैं इंतजार कर रहा हूँ कि ऊपर आएगा, तो ये पता नहीं कब ऊपर आएगा, बट मैंने ढाई डॉलर पे दोबारा थोड़ा बहुत अमाउंट लगाया तो मुझे प्रॉफिट जल्दी हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी बात है डीसीए की, ये हमारी लिस्ट में ज़रूर रहेगा। अगला कॉइन है कैबी अरीना, ये इसको मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा बाय करने के लिए। आईडीओ के टाइम पे लिया था मैंने, कुछ एनएफटीज़ वगैरह में कुछ कर रहा था मैं, तो उसके लिए स्टेकिंग करके मुझे एनएफटी मिली थी, तो उसलिए मैंने इसको बाय करा था, तो बस उसी लिए बाय करा था। उसके बाद ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाया है, बिल्कुल नीचे ऐसे गिरता गिरता जा रहा है। तो मुझे जो प्रॉफिट नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा पैसे भी नहीं लगाए थे मैंने, जो मुझे प्रॉफिट निकालना था वो मैंने निकाल लिया। इसमें से थोड़ा बहुत लॉस में चल रहा हूँ मैं इसमें, बट इतना कोई बहुत खास लॉस नहीं है, क्योंकि मुझे मतलब आ, मुझे इतना टाइम से करते करते ये experience तो हो गया मुझे किस प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाना है। शायद यही वजह है कि मैं मुझे मतलब इतना ज़्यादा लॉस नहीं होता है। अब पहले हुआ करता था, पहले बहुत सारे पैसे डुबाए भी हैं मैंने। तो ये मैंने ख़रीदा था, मुझे याद नहीं है, करीब अट्ठारह, सत्रह अठारह सेंट के, ग्यारह या बारह सेंट के आसपास चल रहा था। अब देख लो इसकी हालत कहाँ पर पहुँच चुका है ये, तो सारा पोर्टफोलियो माइनस में चल रहा है। ऐसे ही सिमिलर कॉइन है यू क्लाउड, इनका भी बहुत ज़्यादा हाइप बनी थी, मुझे आईडीओ में मिला था, टू बी ऑनेस्ट मुझे आ, जो है आईडीओ में मिला था ये कॉइन। मुझे हर महीने इसकी वेस्टिंग मिलती रहती है दस परसेंट। उस वेस्टिंग को उठा के मैं असेंडेक्स एक एक्सचेंज है वहाँ पे स्टेक करता रहता हूँ, तो मेरे कॉइन्स बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि इन्होंने जो है नेगेटिव रिटर्न ही दिया है, आईडीओ के प्राइस से भी ये नीचे आ चुका है इस टाइम पे, बट मेरी एवरेजिंग ऐसी रहती है, मतलब मेरी बाइंग इस तरीके से, बाइंग क्या मुझे जो वेस्टिंग मिलती है वही ऐसे मिलती है, तो मुझे तो प्रॉफिट ही प्रॉफिट है ये जितना भी मिल रहा है। अभी तीन चार वेस्टिंग और बाकी हैं तो वो भी मिलने वाली है, शायद अगले इस महीने की भी थोड़े दिन में आने वाली है, तो उठा के उसको भी स्टेक कर दूंगा, वहाँ पे बढ़ रहे हैं। तो बस आ, मतलब इससे मुझे फ्री में ही मिल रहा है एक तरीके से टोकन, बट ये अच्छे खासी अमाउंट की टोकन है इसके मेरे पास, बट वो सारे आईडीओ में मिले हुए हैं, तो एक बहुत अच्छी बात है। तो मुझे मतलब ये नीचे भी जाए ऊपर भी जाए तो मुझे इससे कोई उम्मीद भी नहीं है। बाकी आ, मतलब आ, ये मुझे ऐसा लग रहा था कि आने वाले टाइम पे अच्छा परफॉर्म करेगा, मैंने अपनी वीडियो में भी बताया था।
बट ये खाली मतलब इन्होंने कॉन्सेप्ट तो अच्छा, मतलब स्टार्टअप जैसा होता है ना कि हाँ स्टार्टअप, अरे भाई साहब ऐसे कर देंगे वैसे, बट ये एक्चुअली कुछ इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे उसको ठीक तरीके से, तो उसमें कमी है। बाकी कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, तो कंसेप्ट पे ही सारा काम नहीं होता ना, एक्चुअली कुछ करके दिखाना होता है, उसमें बहुत पीछे ये टीम। हो सकता है आने वाले टाइम पे करें। मेरा थोड़ा सा होल्डिंग करके मैंने साइड में डाला हुआ है, अब शायद एक साल तक, साल भर का मेरा है कि जितनी भी मुझे वेस्टिंग मिलेगी उसके बाद थोड़ा होल्ड करेंगे, और जब तक वो रिटर्न मिल रहा है मुझे वहाँ पर तब तक होल्ड करेंगे, उसके बाद सेल कर देंगे अपना। रिकमेंड नहीं करूँगा मैं इसको, आप लोग बाय करें। अगला कॉइन है पैनकेक स्वैप के बारे में तो आपको पता ही होगा यार, हम हर महीने इसमें इन्वेस्ट करते हैं। अगली वीडियो इस भी इसकी जल्दी आने वाली है, तो इसका तो मेरे पास खजाना ही भरा हुआ है और मैं बहुत लंबे टाइम तक इसको ख़रीदने वाला हूँ, स्टेकिंग करने वाला हूँ। तो ये एक मेरी लिस्ट में अच्छा कॉइन होगा, इसके बारे में आप लोग ज़रूर सोच सकते हैं ख़रीदने के स्टेकिंग के बारे में। बस यही था, यही पोर्टफोलियो अपडेट देना चाहता था। इसके अलावा शायद एक आधा कॉइन कोई छूट गया होगा तो अगली वीडियो में कवर कर देंगे। वीडियो अच्छी लगी हो, ट्रांसपेरेंट लगी हो तो मुझे लाइक कर देना, मुझे लाइक मत कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को, Telegram पे फॉलो कर लेना। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।